Hello everyone, my name is Milap Gupta and you are watching me on my YouTube channel English Dose. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं verb के Forms के बारे में। Verbs कितने प्रकार की होती हैं, उनकी कौन-कौन सी फॉर्म होती है और verb को आखिर हम Regular verbs और Irregular verbs क्यों कहते हैं। कितनी verbs ऐसी हैं हमारी verbs के अंदर जो कि Irregular होती हैं और कितनी verbs ऐसी हैं जो Regular होती हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और मैं आपको बताता हूं इस वीडियो के अंदर कि verbs की कितनी फॉर्म होती हैं और वो याद करना बहुत ज़रूरी क्यों है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि verbs Irregular कौन सी होती हैं और Regular verbs कौन सी होती है, हमें कैसे पता चलेगा, राइट। तो वीडियो को देखिए। अब मैं आपको बताता हूं, देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं Regular verbs की। आपने कई सारी ऐसी verbs देखी होंगी जिसमें ईडी लग जाता है। अब यहाँ पर देखते हैं जैसे प्ले, प्ले का मतलब क्या होता है? प्ले का मतलब होता है खेलना। तो इसकी जो फर्स्ट फॉर्म होती है वो क्या होती है? इसकी फर्स्ट फॉर्म होती है प्ले। जब इसकी सेकंड फॉर्म इसे कन्वर्ट करते हैं तो हम उसमें क्या ऐड कर देते हैं? हम उसमें ईडी ऐड कर देते हैं। यानी कि हमने सिर्फ ईडी लगाया तो वो सेकंड फॉर्म बन गई और इसमें हमने फिर दोबारा ईडी लगाया तो ये थर्ड फॉर्म बन गई। तो देखा दोस्तों, हमने प्ले को सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म करने के लिए सिर्फ ईडी का यूज करा और हमारी सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म एकदम रेडी हो जाती है। इसको हम बोलते हैं Regular verbs। यानी कि मैं ये कहना चाह रहा हूं आपसे कि जिन verbs के लास्ट में आप ईडी ईडी लगा देते हैं और वो सेकंड और थर्ड फॉर्म बना सकते हैं, these verbs are called regular verbs। उनको हम Regular verbs बोलते हैं, राइट। अब कुछ verbs ऐसी भी दिखी होंगी जिनकी फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म बिल्कुल अलग-अलग होती है। एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे ईट, ईट फर्स्ट फॉर्म होती है जिसका मतलब होता है खाना खाना, राइट। ईट की सेकंड फॉर्म होती है एट, ए टी ई एट, ये इसकी सेकंड फॉर्म होती है, लेकिन देखिए स्पेलिंग डिफरेंट हो गई। और थर्ड फॉर्म क्या हो गई? ईटन, ये इसकी थर्ड फॉर्म होती है। लेकिन यहां पर ईट के साथ आप ईटेड ईटेड नहीं कर सकते और जिन verbs के साथ आप ईडी नहीं लगा सकते वो verbs होती हैं Irregular verbs। अब आप ये सोच रहे होंगे कि हमें पता कैसे चलेगा कि कौन सी verb में ईडी लगा के हम उसको बना सकते हैं सेकंड या थर्ड फॉर्म, या कौन सी verb के अंदर हम ईडी ना भी लगाएं हम उसको चेंज कैसे करेंगे। तो मैं यहां पर आपको बता दूं दोस्तों, आपको याद रखना है कि जितनी भी verbs हैं पूरी English की Grammar में, पूरी English लैंग्वेज के अंदर जितनी भी verbs हैं जिनमें ईडी लगता है वो है 97%, यानी कि 97% verbs ऐसी होती है जिनमें आप ईडी लगाते हैं, राइट। अब दूसरी तरफ बात करते हैं Irregular verbs की। केवल 3% यानी कि 3% ऐसी verbs होती है जिनमें आपको ईडी नहीं लगाना होता, उनको आपको याद ही करना होता है। स्क्रीन पे देख सकते हैं, मैं आपको एक लिस्ट दिखा रहा हूं, ये अप्रॉक्सीमेटली वो सभी Irregular verbs हैं जिनको आपको याद करना होता है, जिनमें आप ईडी नहीं लगा सकते, राइट। तो चलिए मैं आपको, अ, एक और चीज दिखाता हूं। आप यहां पर समझिए, देखिए जैसे आपने ईट एट ईटन बनाया, कुछ ऐसी भी Irregular verbs होती हैं जो अपने सेकंड और थर्ड फॉर्म में सेम होती है लेकिन फर्स्ट फॉर्म में डिफरेंट होती है। जैसे आपको दिखाता हूं, हमने एक verb ली टीच। टीच का मतलब होता है, सभी को पता है, पढ़ाना, जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं। टीच की सेकंड फॉर्म क्या होती है? टीच की सेकंड फॉर्म होती है टॉट, राइट। और इसकी थर्ड फॉर्म भी हम लगाते हैं टॉट, राइट। तो टीच का हमने क्या बनाया? टॉट, टॉट। लेकिन ये यहां पर दोनों में सेम है, आप देख सकते हैं, राइट। लेकिन ये अपनी फर्स्ट फॉर्म के अंदर टीच है, इसमें आप टीच्ड नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि ये Irregular verbs है, ये Regular verb नहीं है। इसी तरीके से आपको कुछ और verbs भी मिलेंगी जो तीनों फॉर्म में सेम होती हैं, जैसे फर्स्ट फॉर्म में भी सेम, सेकंड फॉर्म में भी सेम और थर्ड फॉर्म में भी सेम। एग्जाम्पल मैं आपको दिखाता हूं। जैसे मान लीजिए आप C U T cut, cut का कट कट आप यूज कर सकते हैं, कट कट कट, राइट। और ऐसे ही verb होती है एक पुट, पुट को भी आप लिखते हैं पुट पुट पुट। देखिए यहां पर ये तीनों सेम है, राइट, दोनों के अंदर cut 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 put put put. लेकिन मैं आपको यहां पर यह बताना चाहता हूं कि इसमें आप ईडी नहीं लगा सकते, इसीलिए ये verbs भी Irregular verbs में ही काउंट होती हैं। दोस्तों लिस्ट आपके सामने है Irregular verbs की, आप इन Irregular verbs को याद कर लीजिए, केवल तीन ही तो परसेंट है, बाकी 97% verbs जितनी भी आपको Grammar के अंदर मिलेंगी वो सारी आपको ईडी के साथ मिलेगी, यानी कि अगर आप उनमें ईडी लगा देंगे तो आपकी वो verb सेकंड और थर्ड फॉर्म में भी काम आ जाएगी। बहुत सिंपल है। एग्जाम्पल दिखा देता हूं मैं आपको। जैसे मान लीजिए हमने एक verb ले ली वॉच। वॉच माने होता है कुछ देखना, इंतजार करते हुए, तो वॉच में भी हम क्या लगा सकते हैं? ईडी ईडी लगा सकते हैं, राइट। और एक verb ले लेते हैं, जैसे मान लीजिए मैंने ले लिया स्टे। स्टे माने क्या होता है? कहीं पे ठहरना, राइट। तो इसमें भी हम ईडी ईडी लगा सकते हैं। तो अप्रॉक्सीमेटली 97% verbs ऐसी होती हैं English लैंग्वेज के अंदर जिसमें आप ईडी ईडी लगाकर आप आराम से अपना काम चला सकते हैं और सेकंड और थर्ड फॉर्म में उसे कन्वर्ट कर सकते हैं। लेकिन कुछ 3% ऐसी verbs हैं जो Irregular verbs होती हैं जिनको आपको याद करना ही पड़ेगा और कोई सोल्यूशन ही नहीं है दोस्तों, आपको याद ही करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये रही वो verbs, मैं आपको स्क्रीनशॉट आप इसका चाहें तो ले सकते हैं। ये verbs मैंने आपके लिए तैयार की हैं। ये कुछ verbs हैं जिनको आपको याद करना पड़ेगा। आज ही याद करके इन्हें निपटा दीजिए, क्योंकि अगर आप इन्हें निपटाएंगे नहीं तो मेरी आने वाली वीडियोज़ के अंदर और नई नई चीज़ें आप कैसे सीखेंगे। एक बात और मैं आपको बताना चाहता हूँ इस वीडियो के अंदर जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। आखिर आपके अंदर सवाल आ रहा होगा कि आखिर अंग्रेजों ने ऐसा क्यों कर दिया कि टीच में टॉट टॉट लगाना पड़ेगा, ईट में एट ईटन करना पड़ता है। हम ऐसा भी तो कर सकते थे ईट ईटेड ईटेड या टीच टीच्ड टीच्ड, ईडीडी लगा के भी तो बना सकते थे। तो दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि कुछ verbs को चेंज किया जा रहा है। जैसे मैं आपको बताऊं, एक verb है थिंक। आपको पता होगा एक verb है think, T H I N K think. ये verb के बारे में कहा जा रहा है कि इस verb में ईडी ईडी लगा के इसे कन्वर्ट किया जाए। अभी ये हुआ नहीं है लेकिन बहुत जल्द हो सकता है। थिंक को हम बना देंगे थिंक्ड थिंक्ड, जबकि अभी फिलहाल क्या है ये, अभी थिंक का क्या होता है T H O U G S T thought, और ये थॉट थॉट बन जाता है सेकंड और थर्ड फॉर्म के अंदर, राइट। थिंक को थॉट थॉट बनाते हैं सेकंड और थर्ड फॉर्म के अंदर, लेकिन कुछ ऐसी verbs हैं जिनको हमने चेंज कर लिया है। जैसे एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूं, एग्जाम्पल में हम ले लेते हैं लर्न को। अब आप देखिए लर्न एक verb है L E A R N. Learn को पहले हम क्या करते थे, इसको सेकंड और थर्ड फॉर्म में करने के लिए क्या करते थे, हम लिखते थे L E A R N learn, और इसकी सेकंड फॉर्म होती थी L E A R N T और थर्ड फॉर्म भी सेम होती थी इसकी, राइट। लेकिन अब आपको पता है ना, हमको लर्न में क्या करना होता है, हमें सिर्फ ईडी लगाना होता है और हम बना लेते हैं लर्नड एंड लर्नड। हमें लर्नट नहीं करना होता, टी नहीं लगाना होता। अब हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ये चेंज हो गई। इसी तरीके से कई verbs हैं जिनको हम इस तरह से चेंज करने के बारे में विचार कर सकते हैं, लेकिन अभी ऐसी कोई पॉसिबिलिटी नहीं बन पाई है। जैसी बनेगी वीडियो में आप लोगों को पता चल जाएगा और किताबों में भी छपेगा और अखबारों में भी छपेगा। वेरी सिंपल। तो दोस्तों आपको सिर्फ ये Irregular verbs को ज़रूर याद करना है। जितना आप इनको ज़्यादा याद करेंगे English के उतने ही करीब पहुंच जाएंगे, राइट। तो मैं आपसे मिलूंगा अपनी अगली वीडियो के अंदर, जिसमें मैं verbs के बारे में और ज़्यादा डीप इंफॉर्मेशन आप लोगों को देने वाला हूं। बहुत जल्द मेरी वो वीडियो भी आने वाली है। चैनल पर नए हो तो तुरंत इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए वीडियो को, ताकि वीडियो उन तक भी पहुंच पाए जो लोग इधर उधर पैसा खर्च करते हैं इस English स्पीकिंग कोर्स को सीखने के लिए। मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, सुरक्षित रहिए। Thank you very much and have a good.